मंगलवार को आधी राज चुप चाप देश के बड़े मुसलिम धर्म गुरूओं का एक प्रतिनिदी मंडल गृह मंत्री अमिच शाह से मिलने पहुँच गया यह मुलाकात करीब डिर घंटे चली इस मुलाकात में राम नौमी के दोरान हुई हिंसा से लेकर यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट जैसे मुद्दों पर चर्चा हुई मुसलिम धर्म गुरूओं ने तमाम मुद्दों पर अपनी चिंताएं सरकार के सामने रखी हमारे से योगी सौरब शुक्ला की यह रिपोर्ट पिछले हफ़ते बंगाल, बिहार और महराश्य में हुई सामप्रदाइक हिंसा के बाद देश के बड़े मुसलिम धर्म गुरूओं ने ग्रह मंतरी अमिच्छा से मिलने का वक्त मांगा ग्रैमंत्री अमिच्शा ने मंगलवार देरात मुस्लिम धर्म गुरूओं के 16 सदस्य दल को मिलने के लिए बुलाया प्रतिनी दी मंडल के अगवा थे मौलाना महमूद मदनी मुसलिम धर्म गुरूओं ने एक एक करके चौदा बिंदू ग्रेमंत्री अमिच्छा के सामने रखे राम नवमी में बंगाल और बिहार में हुई हिंसा के जिम्मेदारी तै की जाए हेट स्पीच देने वालों पर सक्त कारवाई हो धर्म के नाम पर हर्याडा में हुई जुनैद और नासिर की हत्या में इनसाफ कब मिलेगा यूनिफॉर्म सिविल कोड़ पर ग्रेमंत्री अमिच्छा का क्या रोख है देश में बढ़ रहे इसलामोफोबिया को कैसे रोका जाए समलेंगिक विवा का पुर्जोर विरोध हो और करनाटक में पसमांदा मुसल्मानों का आरेक्शन क्यों खतम किया गया मीटिंग में मौजूद मौलाना नियास फारुकी का कहना है कि इन सवालों का अमिच्छा ने सकरात्मक जवाब दिया मौलानाओ को उमीद है कि इस मौलाकात के बाद बीजेपी सरकार और मुसल्मानों के बीच जो जमी हुई बरफ है वो कुछ पिगलेगी मुसलिम धर्म गुरू इस पहल को काफी सकरात्मक तौर पर देख रहे है लेकिन अगर इस मौलाकात के बाद ग्री मंत्रिया में शाह भी मीडिया से मुखातिब होते या बयान देते इस मुलाकात के बाद तो शायद ये विश्वास जो मुसल्मानों में बैदा करने की कोशिश हो रही है वो और पुखता होता सयोगी सुदीश कुमार राम के साथ दिल्ली से सौरब शिकला और खबरों की खबर में आज इतना ही नमस्कार